इस फिल्म के मुख्य जो नायक है आज के भुषपूरी फिल्मों के सुपरिश्टार इस फिल्म के बारे में बता दूँ आपको कि इस फिल्म को निर्देशन कर रहे हमारे असलम सेख जी किसी पर्चे के मुताज नहीं है किसी नाम के मुताज नहीं है जिन्होंने भुषपूरी में एक ऐसी पहचान दी है जिसके लिए भुषपूरी भासा जिसके लिए जानी जाती है उस भासा में जैसे बिदाई, संसार, रखवाला इस तरह कि बहुत सारी फिल्में उन्होंने दी हैं बनन टूटेना जो इमोशन्स के सवजन्न से भुषपूरी की वास्विक्ता को निखारती है और बताती है कि भुषपूरी सब्यता एक एक ऐसी सब्यता है एक ऐसी संस्क अधियत बताने वाले पात होती है अस्रम से ची की तो सरा आप कैसे जुड़े हैं इस फिल्म में इस फिल्म का निर्मान मैं अज़े प्रोडूसर कर रहा हूं और हमारी प्रोडक्शन कंपनी है ब्राइंड बिला प्रोडक्शन प्राविक्त लिम तेट और इसके पहले हमार से खास बात हमारी कंपनी कि यह है कि हम लोग आज जिस के लिए जाने जाते हैं अक्सर मुझे कंपनियां करते हैं में नाम नहीं लेना चाहूंगा और उन्हें बुरा भी नहीं लगना चाहिए कलाकारों को गुम्रा किया जाता है लेकिन हम लोग उल्टा करते हैं गरीब और पतिबान कलाकारों को बिलकुल ही मुठ्ट, मतले मिनिसुल्क रूप में उनका हम लोग अबम कराते हैं, और उनके हम लोगा बनाने में सपोट ना जो फिल्म से जहां देखते हैं 1 वेवस्तार को यहां बनाने की जहां च owt कहानी की बात जो है, कहानी तो नो डाउट भुझ पुरी भासा की जो फिल्मे बन रही है, बहुत सारी फिल्म के बारे में बताएं तो कही на गही और लेडरी वह फिल्म की कहानी हिंदी फिल्मों में लोग को देख लिए रहते हैं वह फिल्मों को और परोसद आ रहे हैं लेखा जाये तो ग्रसे भुष्बूर्ड का जो एक जो बॉबर आया मुझमरी बीच में जो गायब हो गई थी मुझमरी जी को मतलब हार्दिक आभारी सदेवर होगा जिनके वज़े से ये इंडस्टी फिर से मतलब अपने रंग में आई लेकिन उसका हम लोग फाइदा उठाना चाहिए तो हम लोग क्या करते हैं कि हो बहुत किसी भी फिल्म के स ये मतलब कहानी को हमने एक अलग तरीके से भुजपूरिया जो हम लोग का एक महाल है उसमें एक बच्ची एक चोटी बच्ची की मुख्य रुप से किरिदार है और उसके माध्यम से कि किसी मतलब हमारी जो फिल्म में जो बच्ची का रोल है वो खासकर आपको बता दो कि हम बच्ची किसी प्रकार की बीमारी हो चाती है और डॉक्टर के अनुसार उन्हें उसे कहा जाता है कि बच्ची को जितना दिन खुस रखा बच्चे के लाई के कभी भी कुछ हो सकता है और उसकी इर्द-गिर्द कहानिया घुनती है और उसके माद्यम से बताना चाह रहे हैं कि आप अगर बच्चे आपके परिवार रुपी बगिया के ऐसे फूल है जिनको आपको प्यार उनको संसकार रुपी मतलब बागवान की त इस गुलो में डाल पाते हैं तो इन मतलब रेखा जा तो यह मैसेज हमारी फिल्म के मादम से हैं मैं प्रतिवा पांडे सभी लोग जानते हैं और अर्विन जी जो है अर्विन आनंग जी इनकी सोच इनकी जो इनकी कुछ संस्थाएं हैं जो मुझे बहुत अच्छी लगी और इन्हों मेरा सभाग है कि इन्हों ने मुझे ये मौका दिया इस फिल्म में इस फिल्म में मेरा बिल्कुल हटके करेक्टर है एक दम जो आज तक मैंने किया नहीं था थोड़ा सा मॉड है और एक भी देसी टाइप की लड़की है तो मुझे अच्छा लगा इसके सौंग मुझे बहुत अच्छे हैं मधुकर जी ने किया है हमारे अच्छे प्रेवरेट मेंजिक डारेक्टर हैं जिद्धी फिल्म किये थे की हैं हमरा सिब्या करबा बिधाता गुंड़े राज अज़ डगैत इज़त सभी लोगों के साथ काम किया ये मेरा फॉर्स टाइम है कि मैं खिसारी जी के साथ काम कर रही हूँ और असलम जी जो हैं तीन-चार साल से कह रहे थे कि मैं कब काम कर पाऊंगा मैं भी चाहरी थी कि मैं कब उनके साथ काम करूं अच्छे डारेक्टर हैं और उनकी काफी अच्छी अच्छी फिल्में हैं पारिवारिक फिल्में बनाते हैं तो मुझे ये पहला मौका उनके साथ मिल रहा है काम करने के लिए मैं पूरी कोशिश करूंगी कि इस चीज को मैं निभा सकूं और मैं सर के साथ हमेशा खड़ी हूँ मेहनत किया आपने विदेशी लूप के लिए मेहनत किया वो तो गेट अप उट अप सब चेंज होंगे होट कपड़े होंगे थोड़ी स्टाइल होगी वैसा हम कोशिश करेंगे कि वैसे आज तक तो मैंने हमेशा जैसा भी करेक्टर मिला है मैं पूरी 100% उसको निभाने की कोशिश करो हूँ और मुझे पूरा विश्वास है कि ये जो लूप मैं पहली बार जो कर रही हूँ ये जरूर सक्सेज होगा थैंक यू सो मच कॉई बंद रहे हो अरे मुच्छे पैर क्या मुझे